आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी सिर्फ एक कप गेहूँ के आटे से बनने वाले बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी नाश्ते की रेसिपी, जिसे आप झटपट से बना के तैयार कर सकते हैं। अगर आप samosa, कचौड़ी, पकौड़ी खा के बोर हो गए हैं तो एक बार गेहूँ से बना ये नाश्ता ट्राई कीजिएगा, आपको बड़ा ही पसंद आएगा। बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है, एकदम झटपट वाली रेसिपी है, बट खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी बनके तैयार होते हैं। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें लगाना है आटा, और आटा लगाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा बोल और उसके ऊपर रख लेंगे एक छलनी। और यहाँ पे ना मैं कप से नाप के एक कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह पे मैदा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर दोनों को हाफ हाफ भी कर सकते हैं। अब इसके बाद यहाँ पे एक चम्मच भर के मैंने मैदा डाली है और एक चम्मच भर के डालेंगे यहाँ पे बेसन। बेसन डालने से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है और कलर भी बहुत अच्छा आता है। वैसे आप चाहें दोनों चीज़ों को स्किप कर सकते हैं, सिर्फ इसे आटे से भी बना सकते हैं। अब साथ में ही डालेंगे यहाँ पे आधा चम्मच भर के कलौंजी, आधा चम्मच भर के डालेंगे यहाँ पे अजवाइन। तो अजवाइन आप ज़रूर डालिएगा, इससे डाइजेशन में भी हेल्प मिलती है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। साथ में ही डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और उसके बाद ऐड करेंगे यहाँ पे हम दो चम्मच देसी घी। वैसे आप यहाँ पे रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर आप यहाँ पे देसी घी डालेंगे ना तो इसकी जो पपड़ी बनती है वो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनके तैयार होती है। तो मेरी एडवाइस यही है कि आप यहाँ पे देसी घी ही ऐड करें। अब इसके बाद ना सारी चीज़ों को बढ़िया से आटे में मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पे आपको पानी वगैरह कुछ भी ऐड नहीं करना है और इस तरह जब ये अच्छे से मुट्ठी बन जाए ना, तब इसके बाद हमें थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालना है। तो यहाँ पे ना ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप इसे गेहूँ के आटे से बनाएंगे तो ये क्रिस्पी नहीं बनेंगे। बस इसे बनाने का एक तरीका होता है, उस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पे हमने जो देसी घी यूज़ किया है उसकी वजह से बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बन के तैयार होंगे। और साथ में ही ना मोयन को पहले बहुत अच्छे से आप आटे में मिक्स करें और उसके बाद पानी ऐड करें। तो अगर कुछ चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप ये बना के तैयार करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी करारे बन के तैयार होते हैं और खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो यहाँ पे देखिए आटा मैंने लगा के रख दिया है, इसे 10 मिनट रेस्ट पे छोड़ेंगे। इतने हम आलू का मसाला तैयार करेंगे और मसाला तैयार करना भी बहुत ज़्यादा आसान है। तो यहाँ पे ना आपको मैं झटपट वाली रेसिपी बता रही हूँ। तो यहाँ पे उबले हुए मैंने तीन आलू ले लिए हैं। सबसे पहले उन्हें छील लेंगे और छीलने के बाद उन्हें हम ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पे ना आपको गैस पे रख के इसकी कोई स्टफिंग वगैरह नहीं बनानी है। इसी तरह जब आप स्टफिंग बनाएंगे ना तो वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चटपटी बन के तैयार होती है।
तो चलिए यहाँ पे जितने भी आलू हैं या फिर आपको जितनी भी स्टफिंग बनानी है ना, उसके हिसाब से आप यहाँ पे आलू को ग्रेट कर लीजिए। और अब इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में डालेंगे आधा चम्मच भर के नमक, आधा चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच भर के धनिया पाउडर और साथ में ही आधा चम्मच भर के गरम मसाला। थोड़ा सा यहाँ पे हल्दी पाउडर डालेंगे, उसी के साथ डालेंगे यहाँ पे चाट मसाला, थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर, साथ में ही यहाँ पे एक चम्मच डालेंगे आमचूर पाउडर। अब उसके बाद डालेंगे यहाँ पे बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। बस इन्हीं सामान को डालने से आप देखिएगा कितनी बढ़िया हमारी चटपटी स्टफिंग बनके तैयार होती है। अब सभी को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद ना इनकी छोटी छोटी सी गोलियाँ बना के हम रख लेंगे, मतलब छोटी छोटे बॉल्स बना के हम रख लेंगे। वैसे चाट पकौड़ी किसे पसंद नहीं होता, सभी को ये बहुत अच्छे लगते हैं, ख़ास तौर पे बच्चों को तो बहुत अच्छे लगते हैं। बट कभी-कभी क्या होता है ना, एक ही तरह की चीज़ें खा के हम बोर हो जाते हैं। तो आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बनाने में तो आप देख ही रहे हैं कितनी ज़्यादा आसान है, लेकिन इसको खा के ना आपका दिल खुश होने वाला है। तो देखिए यहाँ पे इसी तरह की ना छोटी-छोटी बॉल बना के मैंने साइड में रख ली हैं और इधर पाँच से सात मिनट भी हो गए हैं। हमारा जो आटा है उसने भी बहुत अच्छे से रेस्ट कर लिया है। अब इसे एक दो बार पंच और करेंगे और उसके बाद ना उसमें से हम छोटी-छोटी लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे ना आपको लोई भी छोटी-छोटी ही बनानी है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं, आप अपने घर पे ट्राई करते हैं और आपको लगता है कि वो अच्छी बनती हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सारी लोइयों को मैंने इसी तरह बना के रख लिया है। अब चलते हैं इसे बेलने की तरफ। तो यहाँ पे ना इसे बेलने में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि इसे गोल नहीं बेलना है, इसे हमें ना थोड़ा सा लंबाई में बेलना है। और उसके बाद हमने जो बॉल बना के रखी है ना स्टफिंग वाली, उसे इस तरह पीछे की साइड रखना है और पीछे जो आटा है ना उसे ऊपर से कवर कर देना है। थोड़ा सा साइड में भी कवर कर देंगे। और उसके बाद हमें लेना है एक चाकू और चाकू से ना आप इस तरह लंबी लंबी स्ट्रिप बना दीजिए। बस आपको ध्यान रखना है नीचे तक कट नहीं करना है, नीचे से थोड़ा सा जुड़ा रहेगा और सेंटर में आप इसकी पतली पतली पट्टियाँ कट कर दीजिए। उसके बाद पीछे से हम उसे उठाएँगे और आगे की तरफ टाइटली रोल करते जाएँगे। देखिए इस तरह। तो यहाँ पे हमारा बहुत ही बढ़िया नाश्ता बनके तैयार हो गया है। उसके बाद इसे दोनों हथेलियों के बीच में रखेंगे और थोड़ा सा दबा देंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह। तो इस तरह ना इसकी एक बहुत ही बढ़िया शेप बनके तैयार हो जाती है। जब आप ये नाश्ता किसी मेहमान को खिलाएँगे ना तो वो आपसे ज़रूर पूछेंगे कि आपने इसे कैसे बनाया। लेकिन बनाने का तरीका तो आपको पता है कि कितना ज़्यादा easy है। तो चलिए यहाँ पे आपको ना एक मैं और बना के दिखा देती हूँ। यहाँ पे पीछे हम स्टफिंग वाली बॉल रखेंगे और इसे बढ़िया से कवर कर देंगे।
और आगे की साइड चाकू की हेल्प से पतली पतली स्ट्रिप कट कर देंगे। उसके बाद इसे पीछे से उठाएँगे और टाइटली आगे की तरफ रोल करते जाएँगे। तो यहाँ पे आपको पानी वगैरह भी कुछ ज़रूरत नहीं है लगाने की, ये ऐसे ही अच्छे से स्टिक हो जाता है। उसके बाद दोनों हथेलियों के बीच में रखेंगे और इसे थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। तो बस इसी तरह ना पहले मैं सारे नाश्ते को बना के रख लूँगी और उसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। वैसे इसे बनाने का एक और आसान तरीका है, अगर आप इसे इस तरह ना बनाना चाहें तो आप इस तरह रोल की तरह भी इसे बना सकते हैं। ये भी देखने में बड़ा ही सुंदर लगता है। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरह के नाश्ते मैंने बना लिए हैं और आप इसमें लेयर्स देख सकते हैं कितनी बढ़िया आई हैं। तो चलिए अब झटपट से इन्हें फ्राई भी कर लेते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए गैस पे रखेंगे हम एक पैन या फिर कढ़ाई और उसमें हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। और जैसे ही हमारा ऑयल थोड़ा सा हल्का सा जब गर्म हो जाएगा ना, तब हम अपने नाश्ते को उठाएँगे और इसमें डाल देंगे। बट आपको यहाँ फ्राई करते समय कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। तो इसे आपको बहुत तेज़ ऑयल में फ्राई नहीं करना है और बिल्कुल मीडियम टू लो गैस पे इसे फ्राई करना है, तभी ये जो नाश्ता है ना बहुत ही ज़्यादा crispy करारा बनेगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे तो ये बिल्कुल भी crispy नहीं बनेगा और हो सकता है कि अंदर से भी थोड़ा सा कच्चा रह जाए। तो आप इस तरह का कोई भी नाश्ता बनाएं तो उसे फ्राई करने के लिए हमेशा गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखें, तभी हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा crispy बनता है। हल्के गैस पे ही सेकेंगे ना तभी अच्छे से सिक पाएगा और अंदर तक crispy हो पाएगा। और जैसे ही इस पर एक बढ़िया सा कलर आ जाएगा ना नीचे, तब इसे हम पलट देंगे। और बस इसी तरह दोनों साइड अलट पलट के अच्छे से क्रिस्प होने तक, अच्छे से गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं इन पे कितना बढ़िया सुनहरा कलर आया है और देखने से ही आपको पता लग रहा होगा ये कितने ज़्यादा crispy बने हैं। और जबकि हमने इन्हें सिर्फ गेहूं के आटे से बना के तैयार किया है, उसके बाद आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा खस्ता crispy बन के तैयार हुए हैं। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर से बना के देखिएगा। कभी-कभी शाम होते ही मन करता है ना कुछ चटपटा सा खाने का, तब आप ये झटपट से सिर्फ 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी बन के तैयार होते हैं फ्रेंड्स। आप इसे हरे धनिए की चटनी के साथ या फिर केचप के साथ सर्व कीजिएगा, खाने में सभी को बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। तो यहाँ पे देखिए इन पे बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है, अच्छे से क्रिस्प हो गए हैं। तब इन्हें हम निकाल लेंगे और गर्मा-गर्म इन्हें अब सर्व करेंगे। वैसे दोस्तों मुझे पूरा यकीन है कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया होगा, तो प्लीज़ अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करने में कोई भी परेशानी नहीं है। तो जल्दी से जाइए और नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है उसे ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो बनाने में ना बहुत ही ज़्यादा मेहनत लगती है और आप लोगों के लिए ही मैं वीडियोस बनाती हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए दोनों तरह के नाश्ते मैंने फ्राई कर लिए हैं और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया शेप में ये बन के तैयार हुए हैं, साथ ही बहुत ही ज़्यादा crispy करारे बनते हैं। तो एक बार ये रेसिपी बनाना तो बनता है। और देखिए यहाँ पे मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, अंदर से कितना crispy बना है, एकदम खस्ता।
तो आई होप फ्रेंड्स आपको आज की ये रेसिपी ज़रूर ज़रूर पसंद आई होगी और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, साथ में ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.